इंडिया टीवी, आपकी आवाज।
Jalna Lathicharge को लेकर Sanjay Raut का Maharashtra सरकार पर विवादित बयान। सीएम शिंदे को जनरल डायर बताया, दोनों डिप्टी सीएम को deputy general Dyer. Jalna Lathicharge पर भड़के राउत, पूछा मराठा आरक्षण मांगने वाले Ajit Pawar कहां हैं, बुल्ढाना के कार्यक्रम में भी नहीं गए। Maharashtra के संभाजीनगर में बंद का दिखा असर, बाजारों में दुकानें बंद। ए I am I am और एम एन एस ने भी किया बंद का समर्थन। संभाजीनगर का वेस्ट कनॉट प्लेस मार्केट बंद है, सड़कों पर सन्नाटा है, भारी बड़ी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। संभाजीनगर में सुरक्षा के कड़े इंतजाम है। दो एस आर पी एफ की टुकड़ी, पांच सौ होमगार्ड तैनात हैं। पुलिसकर्मियों की छुट्टियां रद्द कर दी गई हैं। मराठा आंदोलन के नेता मनोज जारांगे पाटिल को डिप्टी सीएम फडणवीस ने बुलाया। सांसद उदय उदयन राजे भोसले ने किया अनुरोध। जालना कांड पर सभी के साथ इंसाफ होगा, फडणवीस ने मनोज जारांगे पाटिल को दिया भरोसा। जालना जा रहे M N S chief Raj Thackeray Aurangabad Solapur highway पर प्रदर्शनकारियों ने रोका। राज ने लोगों से बातचीत की। ए I am I am ने मराठा समाज के बंद को दिया अपना समर्थन, कहा उनकी मांगें जायज हैं। Maharashtra में मराठा आरक्षण की मांग, रविवार को कई जगहों पर प्रदर्शन हुआ। बीड के गेवराई में लोगों ने जल समाधि आंदोलन किया। उदयनिधि के बयान के विरोध में उतरी बीजेपी, दिल्ली में तमिलनाडु हाउस के बाहर हुआ विरोध प्रदर्शन। प्रदर्शन में बड़ी संख्या में लोग पहुंचे, लहराए भगवा झंडे, कहा बड़ी साजिश के तहत सनातन के खिलाफ बयानबाजी हुई। शिंदे गुट के नेता राहुल कनल का मुंबई पुलिस को खत, उदयनिधि स्टालिन के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की मांग की। चेन्नई में बोले उदयनिधि स्टालिन, उनके बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश कर रही बीजेपी, मैंने सनातनियों के नरसंहार की बात नहीं की। उदयनिधि स्टालिन अपने बयान पर डटे हैं, कहा मैंने सनातन धर्म की आलोचना की, इसमें इस धर्म को खत्म कर देना चाहिए। सनातन पर उदयनिधि के बयान पर उद्धव ठाकरे नाराज, सीएम स्टालिन से करेंगे बात, मातोश्री में पार्टी नेताओं से करेंगे चर्चा। उदयनिधि पर बरसे केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर, सनातन को कुचलने की हसरत रखने वाले खाक हो गए। उदयनिधि ने मलेरिया डेंगू से की सनातन की तुलना, राहुल और नीतीश इस पर चुप क्यों हैं, रविशंकर प्रसाद का सवाल। रविशंकर प्रसाद ने इंडिया गठबंधन नेताओं की चुप्पी पर उठाया सवाल, कहा स्टालिन पर राहुल गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, नीतीश की चुप्पी शर्मनाक है। उदयनिधि स्टालिन का सनातन पर बयान प्री प्लान्ड, इंडिया गठबंधन की बैठक के बाद दिया गया बयान, बोले गोवा के सीएम सावंत। उदयनिधि स्टालिन पर बरसे आर एस एस के नेता इंद्रेश कुमार, उनके बयान को लोकतंत्र विरोधी बताया। तमिलनाडु के सीएम स्टालिन के का speaking for India podcast, B J P पर भारत की मूल संरचना एकता नष्ट करने का आरोप लगाया। आर जे डी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव पर भड़के नीतीश कुमार की पार्टी के विधायक गोपाल मंडल, राहुल गांधी को प्रोजेक्ट करने का आरोप लगाया। लालू यादव पर निशाना साधते हुए मर्यादा भूल गए गोपाल मंडल, कहा किडनी ट्रांसप्लांट के बाद थोड़ा सठिया गए हैं। गोपाल मंडल ने राहुल गांधी की योग्यता पर सवाल उठाया, लालू के राहुल की शादी को लेकर सलाह देने वाले बयान को भी जोड़ा।
डूंगरपुर के बेणेश्वर धाम से परिवर्तन संकल्प यात्रा की हुई शुरुआत। गृहमंत्री शाह बोले, वीरों की पवित्र धरती से हो रहा है आगाज। गहलोत सरकार पर बरसे अमित शाह, केंद्र सरकार का पैसा खा रही है सरकार, गहलोत सरकार को उखाड़ फेंकेगी जनता। भोपाल में जन आशीर्वाद यात्रा में न बुलाने पर नाराज हुई उमा भारती, कहा पता नहीं सरकार बनने के बाद पूछेंगे भी या नहीं। उमा भारती को न बुलाने पर रणदीप सुरजेवाला का तंज, कहा अपने नेताओं को अपमानित करना बीजेपी की पुरानी आदत है। वन नेशन वन इलेक्शन पर फैसले पर विपक्षी पार्टियों से सरकार करे बातचीत। फलौदी में राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का बयान। सी एम केजरीवाल का सवाल, वन नेशन वन इलेक्शन से आम आदमी को क्या मिलेगा? वन नेशन वन इलाज, वन एजुकेशन ज्यादा जरूरी। उज्जैन के महाकाल मंदिर में महारुद्र अनुष्ठान, बारिश के लिए सी एम शिवराज ने की खास पूजा अर्चना। सी एम ने गर्भगृह में भगवान महाकाल की पूजा की, नंदी हाल में मंत्र जाप किया। जल संसाधन मंत्री तुलसी सिलावट भी शामिल हुए। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने मध्य प्रदेश में कम बारिश को लेकर बैठ, बड़ी बैठक की। बोले, संकट के वक्त में पूरी सरकार किसानों के साथ खड़ी है। शिवराज सिंह चौहान ने कहा, मैं तीन से चार दिनों से सूबे के किसानों से मिल रहा हूं। इस बार अगस्त का पूरा महीना सूखा चला गया। दिल्ली और हरियाणा के सी एम के बीच सोशल मीडिया पर तू तू मैं मैं। खट्टर ने कहा, आपको मुफ्त खाने की आदत लग गई है। केजरीवाल ने किया खट्टर पर पलटवार, कहा हम फ्री के साथ बिजली फ्री बिजली के साथ वर्ल्ड क्लास एजुकेशन और इलाज देते हैं, जनता इन सुविधाओं से खुश है। जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन को लेकर दिल्ली मेट्रो के इंतजाम, वी वी I P route पर बंद रहेंगे कुछ मेट्रो स्टेशन। बेंगलुरु में इसरो साइंटिस्ट एन वलरमती की मौत, हार्ट अटैक से गई जान। चंद्रयान थ्री की लॉन्चिंग में संभाला था काउंटडाउन का मोर्चा। कर्नाटक के चित्रदुर्ग में खड़े ट्रक से टकराई एक कार, हादसे में चार लोगों की मौत, तीन गंभीर रूप से जख्मी हैं। यू पी के बाराबंकी में एक तीन मंजिला मकान ढहा, दो लोगों की मौत, हादसे में तीन लोग गंभीर रूप से जख्मी हैं। बाराबंकी में एस डी आर एफ और जिला प्रशासन की टीम चला रही रेस्क्यू ऑपरेशन, अब भी तीन से चार लोग फंसे हो सकते हैं, बारह लोग निकाले गए। बाराबंकी रेस्क्यू ऑपरेशन पर बोले ए सी पी, एस डी आर एफ और जिला प्रशासन रेस्क्यू में लगी है, कुछ लोग अभी भी दबे हो सकते हैं। जम्मू कश्मीर के बारामूला में लश्कर के दो आतंकी सहयोगी अरेस्ट, चाइनीज पिस्टल, मैगजीन, एक ग्रेनेड बरामद हुआ। मुंबई के पवई में फ्लैट में मिला एक लड़की का शव, ट्रेनी एयर होस्टेस थी मृतक लड़की, पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। लखनऊ के गोमती नगर में दर्दनाक हादसा, तेज रफ्तार कार बेकाबू होकर यूनिपोल से टकरा गई। हादसे में कार सवार की मौत हुई है। तेज रफ्तार हादसे की वजह बताई जा रही। यू पी के हरदोई में अवैध शराब के खिलाफ पुलिस ने चलाया अभियान, जिले में करीब पांच हजार लीटर कच्ची शराब जब्त की गई। पुलिस ने अवैध शराब बनाने वाले कुल दो सौ अठारह लोगों को गिरफ्तार किया है। एस पी राजेश द्विवेदी ने ऑपरेशन की जानकारी दी। मथुरा के सुनरख के जंगल में पुलिस के साथ हुआ बदमाशों का एनकाउंटर, किडनैपर को अरेस्ट किया गया, चोरी की बाइक और अवैध हथियार बरामद हुआ।